Hello everyone, Indian aroma kitchen जो आपका अपना चैनल है उसमें आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज आप सोचोगे मैं बाहर क्यों हूँ? मैं बाहर इसलिए हूँ कि मौसम बहुत बढ़िया हो रहा है, अंदर गर्म था और यहाँ इतना अच्छा लग रहा है ना, मैंने सोचा इंट्रोडक्शन यहीं बैठ के बनाई जाए। तो आज मैं जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ ना, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही न्यूट्रिशियस है। अब हमारे यहाँ तो उसको दाल साग कहा जाता है, आपके यहाँ कहा क्या कहा जाता है मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए किचन में और बना लेते हैं दाल साग। देखिए कितनी मज़ेदार लग रही है ना, खा देखते ही टेम्पटिंग लग रही है। तो एक बार इसको मेरे कहने से बनाइए ज़रूर, और मुझे सच्ची ये श्योर है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। ये जो बेल वाला आइकन है ना, इसे दबा दें और यहाँ पर ऑल आ गया है तो बस अब आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you. तो देखिए यहाँ मैंने दाल ले ली है। आप चाहें तो उड़द की धुली दाल के साथ बना लें, चाहे मूंग की धुली दाल के साथ बना लें, पर मैंने आज यहाँ दोनों दालें आधी आधी ली हैं। तो अबाउट 300 ग्राम के करीब मेरी दाल है और इसको मैं क्या करूँगी, तीन से चार पानी से बहुत अच्छे से धो दूँगी कि जो इसकी पॉलिश है ना वो बहुत अच्छे से उतर जाए। ये बहुत ज़रूरी होता है। और बस उसके बाद हम इसको आधा घंटे के लिए अच्छे से सोक करने के लिए रख देंगे और आधे घंटे के बाद इसको कुकर में डालेंगे। अगर एक कटोरी दाल है तो उसमें तीन से साढ़े तीन कटोरी पानी पड़ ही जाता है। और बस उसके बाद डालिए एक चम्मच हल्दी और उसके बाद मैं डाल दूँगी एक चम्मच नमक, या नमक आप अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर हम डालेंगे इसमें एक चम्मच के करीब ही oil. और बस कुकर को प्रेशर लगा देंगे, दो विसिल आएंगी, उसको दो से तीन मिनट हल्का कर देंगे और जब विसिल अपने आप खोलेगी तो उसको खोल कर देख लेंगे। और अगर आपकी दाल गल गई है तो बहुत बढ़िया बात है, अगर दाल नहीं गली है तो उसमें एक प्रेशर और लगा दीजिए बस। और बस यहाँ मैंने साढ़े चार सौ ग्राम के करीब पालक ले लिया था और उसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है और काट के हम इसको क्या करेंगे, दाल में डाल देंगे। अभी आपको लग रहा होगा कि पालक ज़्यादा है, पर पालक आप इतना डालिए बहुत अच्छा लगता है। वैसे भी ये बनने के बाद थोड़ा सा कम हो जाता है। तो चलिए अब दाल में आलन डालते हैं। आलन मतलब ये जो बेसन है ना, यही असली मज़ा देने वाला है। तो बेसन को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। दो चम्मच बेसन को हल्की आंच के ऊपर ड्राई रोस्ट करेंगे और जब वो गुलाबी हो जाएगा एक कटोरे में निकाल लेंगे, एक कप पानी डालेंगे और अच्छे से फेंट लेंगे कि उसके अंदर लम्स ना रहें और उसे पकते हुए दाल साग के अंदर डाल देंगे। और उसको एक बार ना अच्छे से उबाला आने देंगे हाई फ्लेम के ऊपर। और जब एक उबाल आ जाएगा तो उसको क्या करेंगे, हम हल्का कर देंगे। और अब यहाँ पर आपने देखा मैंने इसमें डाला है अदरक चॉप डाली है थोड़ी सी और उसके संग दो तीन हरी मिर्चें डाल दी हैं। ये जो अदरक मिर्ची का फ्लेवर है ना, ये बहुत बढ़िया होने वाला है। गैस को हल्का कीजिए और धीरे धीरे बीच बीच में चलाते रहिए। आधे पौने घंटे बाद जब किचन महकने लगे आपका दाल साग बन के तैयार हो गया।
चलिए तो तड़के के लिए एक पैन रख देते हैं, थोड़ा सा तेल डाल दिया है और थोड़ा सा ही हम इसके अंदर डाल देंगे असली घी, अबाउट एक चम्मच के करीब आप असली घी डालिए। एक चम्मच छोटा वाला मैंने zeera डाल दिया है और आधा चम्मच के करीब मैं हींग का पाउडर डाल रही हूँ इसके अंदर। हींग ज़रूर डालिए, हींग बादी को मारती है और वैसे भी फ्लेवर्स बहुत अच्छे हो जाते हैं। और एक चम्मच मैंने इसमें chopped garlic डाल दिया है। और अब इसको बिल्कुल हमने क्या करना है, हल्का सा गोल्डन करना है। कभी भी आप जब garlic जिंजर को फ्राई करें तो उसको बहुत डार्क मत कीजिए, हल्का सा गुलाबी गुलाबी हो बस, अदरवाइज़ उसके जो फ्लेवर्स हैं ना बहुत इंटेंस हो जाते हैं। और ये मैंने डाल दी है थोड़ी सी अदरक और बस इसको भी हल्का सुनहरी होने तक हम भूनेंगे। और बस भूनने के बाद जब ये बिल्कुल एक कलर के ऊपर आ जाएगा, इसमें दो हरी मिर्चों को हम काट के बीच में से डाल देंगे। और यहाँ मेरे पास प्याज थी तो मेरे पास डेढ़ प्याज थी, उसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है मीडियम साइज़ की। और इससे भी बिल्कुल सुनहरी, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन, जब इसके आप देख रहे हैं जब कॉर्नर्स इसके बिल्कुल गुलाबी गुलाबी हो जाएं, ये बिल्कुल बनने के लिए तैयार है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपना टमाटर। तो एक टमाटर था मेरे पास, उसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है और उसे इसमें डाल दिया है। और अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी थोड़ा सा नमक। नमक डालने से क्या होता है कि टमाटर बहुत जल्दी मशी हो जाता है और अपने फ्लेवर्स बहुत जल्दी से उसके अंदर छोड़ देता है। बस तो फिर ये हमने डाल दिया और इसको 2-3 मिनट के लिए और भूनेंगे। oil जैसे ही ऊपर आएगा हमारा तड़का बनके तैयार होने वाला है। बस इसको 2 मिनट और भूनेंगे। और अब मैं इसके अंदर एक बड़ी अपनी सीक्रेट जो मैं मसाला यूज़ करती हूँ वो डालने वाली हूँ, और वो है कुटा हुआ धनिया। आप मेरी बात मानिए, इसे डालिए, बहुत अच्छा लगता है ये। तो ये हम 1 चम्मच के करीब डाल देंगे और बस तड़का बन के तैयार हो गया। बस इसे अब हम अपने daal saag में डाल देंगे और 5 मिनट के लिए ढक देंगे। आपको एक ट्रिक बताती हूँ, हमेशा जब भी आप तड़का बनाएं ना तो उसको ज़रूर ढकिए और जब दाल में डालें तो उसमें छन की आवाज़ आनी चाहिए। ये मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा था, उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया। वो हमेशा कहते थे जब भी तड़का बनाओ तो उसमें छन की आवाज़ आनी चाहिए, तो आपका परफेक्ट बनके तैयार हो गया है। और वाकई हमारा इतनी बढ़िया दाल बनके तैयार हो गई है। चलिए तो इसे डिश आउट कर लेते हैं। अब दाल बने और ऊपर से मिर्चों का घी का तड़का ना हो तो मज़ा नहीं आता। तो पैन में असली घी डालिए, chopped garlic डालिए, 3 लाल मिर्चें डालिए और कश्मीरी मिर्च का पाउडर डालिए 1 चम्मच और आपका तड़का बनके तैयार है। इसे अपने daal saag पे डालिए, ऊपर से धनिया और जिंजर जुलियन से इसको सजा दीजिए और इतना बढ़िया लजीज और इतनी मज़ेदार आपकी दाल बनके तैयार हो गई है ना कि मैं आपको क्या कहूँ। और अदरक लहसुन और जो बेसन का असली घी के साथ टेस्ट आएगा ना इसमें, ओ हो हो, मैं आपको बता नहीं सकती, मतलब मज़ा आ जाएगा। आप एक बार बनाकर इसे ज़रूर देखिए, मैं इसको डिस्क्राइब नहीं कर सकती। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आ गई है ना, अगर आपका मन कर रहा है इसको बनाने का, तो किचन में जाइए, झटपट इसे बना लीजिए। और अगर टेस्टी लगे तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर लीजिए। और अगर उनको भी पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Good bye.